नमस्कार दोस्तों, lead India law associates यानी लीला के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि हाई कोर्ट से कपल के protection पे क्या नई जानकारी आई है। इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि protection किसको लेना चाहिए, कब लेना चाहिए और इसकी जरूरत कब पड़ती है, सब कुछ आपको मैं बताऊंगा। सबसे पहले मैं शुरू करता हूं कि protection किसको लेना चाहिए। देखिए, आमतौर से जब कभी भी आपका शादी कर लें, मैरिज का रजिस्ट्रेशन करा लें और उसके बाद से अगर आप इलाहाबाद में या कोई हाई कोर्ट में प्रैक्टिस कर रहा हो, उन एडवोकेट के पास जाएंगे और अगर आपको वो पूछेंगे कि मेरे को तो जो है बहुत इनसिक्योरिटी है, मेरे पेरेंट्स मुझे मार सकते हैं, धमका सकते हैं, या इस तरह की कोई भी आप अपना डर उनके सामने व्यक्त करेंगे, तो सबसे पहले आपको सुझाव देंगे कि आपको protection ले लेना चाहिए। Protection के अंतर्गत आ, मैं यह सजेशन दूंगा कि protection जो हाई कोर्ट से आप लेने के लिए जाते हैं वो बिल्कुल आपके लिए अंतिम विकल्प होना चाहिए। जब आप पुलिस के पास चले गए हो, जब आपको लगे कि माँ बाप मानने वाले नहीं है और कोई रास्ता नहीं है, तभी आपको protection के लिए जाना चाहिए। अगर आप पहले चले जाते हैं तो आपके पैसे बर्बाद हो जाएंगे। दूसरी बात यह है कि जब आप protection के लिए जा रहे हो तो उस समय आपकी मैरिज वैलिड तरीके से हुई हो तो सबसे बेहतर रहता है। आपके पास आर्य समाज का सर्टिफिकेट हो, आपके पास कोर्ट में मैरिज रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट हो, आपके पास जो मैरिज का फोटो है वो होना चाहिए। तो कोई भी ऐसे कपल जो कि मैरिज का रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं या लिव इन रिलेशनशिप में भी रह रहे हैं, तो वो भी हाई कोर्ट से जाके protection की मांग कर सकते हैं। अगर उनको यह डर है कि उनके जान को खतरा है, कोई उनके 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 शादीशुदा जिंदगी को लेकर के उनके खिलाफ कोई अवैध कार्रवाई हो सकती है, तो जरूर protection के लिए जाना चाहिए। अब यह प्रश्न है कि इसकी जरूरत कब महसूस की जाती है, कब माने कि भाई अब इसकी जरूरत है। देखिए, इसकी जरूरत तब है जब आप शादी कर लें, मैरिज रजिस्ट्रेशन हो गया, आपने अपने घर में बात किया और आपको लग रहा है कि घर वाले नहीं मान रहे, पुलिस के पास जा रहे हैं, आपके लड़के के घर जा रहे हैं लड़की वाले, वहां डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, जान से मारने की धमकी दे रहे हैं, देख लेने की धमकी दे रहे हैं, या अन्य तरीके से डराने वाले फोन कॉल्स आपके पास आ रहे हैं, आपके घर वालों के पास आ रहे हैं, आप पुलिस को अप्रोच कर कर चुके हैं, पुलिस के पास जा चुके हैं, उसके बावजूद भी अगर आप को किसी तरह का कोई कार्रवाई नहीं हो रहा है और लगातार ऐसे कॉल आ रहे हैं, तो बिल्कुल जान जोखिम में ना लें और आप हाई कोर्ट में protection के लिए जरूर आवेदन करें। इसके लिए आप लीला के ऑफिस में भी बात कर सकते हैं। हमारे हेल्पलाइन नंबर double eight double zero triple four triple five पे भी बात करें। सुबह दस बजे से छह बजे के बीच में हम जरूर आपकी सहायता आपकी सहायता करेंगे। एक और महत्वपूर्ण बात है, जो अगला टॉपिक है कि protection के नाम पर कहीं आपको डराया तो नहीं जा रहा है, इस बारे में भी सोच लें। कई बार ऐसा होता है कि अगर आप किसी एडवोकेट के पास या किसी संस्था के पास आप जाएंगे और उस वक्त एक नॉर्मल आपने बताया कि मेरे को ये डर है कि मेरे घर वाले मेरे खिलाफ कोई एक्शन ले सकते हैं, और उन्होंने सीधा सीधा हाई कोर्ट से protection का आपको सुझाव दिया कि हाई कोर्ट से protection ले लो, या आपको इतना डराया कि अगर आपने protection नहीं लिया तो आपका शादी का सर्टिफिकेट इनवैलिड हो जाएगा, पुलिस आपको उठाकर लेकर चली जाएगी, या लड़की के घर वाले आपको मार पीट देंगे, जो शादी का सर्टिफिकेट है उसकी कोई वैल्यू नहीं होगी। अगर आपको इस तरह से डराया जा रहा है, इसका मतलब यह है कि आपको protection की आवश्यकता नहीं है। केवल इस डर की वजह से आप हाई कोर्ट में नहीं चले जाएं protection के लिए, क्योंकि ऐसा करने से आपके पैसे खराब हो सकते हैं, समय खराब हो सकते हैं, उस पैसे से आप कुछ और काम कर सकते हैं। तो केवल डरने से या डराने से आप protection के लिए नहीं जाएं, आप अपनी नीड देख लें, आप अपनी जरूरत देख लें, और अगर ना समझ में आए तो बात कर लें, हम आपकी जरूर सहायता कर देंगे। एक और महत्वपूर्ण बात, protection मिलने के बाद क्या करें, जब protection मिल जाता है उसके बाद क्या करें। देखिए, जब आपको protection हाई कोर्ट से मिलता है तो हाई कोर्ट क्या कर, करती है कि वो आपको एक ऑर्डर इश्यू करती है। ऑर्डर बोलती है कि भाई ये कपल है और इन्होंने इस दिन इस तारीख को शादी का क्लेम किया है, कहा है कि इस दिन शादी हुई, अगर इनकी बात सही है तो पुलिस को कहती है कि आप इनके सुरक्षा का प्रबंध करें, इनको किसी भी तरीके से इनके जान माल को हानि ना हो, ये शांतिपूर्वक रह सकें, इसकी व्यवस्था पुलिस करे। और इस ऑर्डर को जो जिले के एसपी होते हैं उनको भेज दिया जाता है, थाने को भेज दिया जाता है। कई बार एडवोकेट या कोर्ट अपने माध्यम से भेजती है तो बहुत समय लग जाता है, तो आपको खुद ही वो लेटर ऑर्डर की कॉपी लेना चाहिए और लेकर के आपको खुद ही एसपी साहब के पास में या थाने में भिजवा देना चाहिए और भिजवा करके आपको एसपी साहब के पास में जाकर के Contact करना चाहिए, जिससे कि वो आपकी मदद कर सके। उम्मीद है कि protection पे जो आपके बेसिक क्वेश्चन हैं उनके जवाब आपको इस वीडियो में जरूर मिले होंगे। अगर कुछ रह गया होगा तो अगले वीडियो में आपको बता देंगे कि protection कैसे मिलता है और उसका क्या प्रोसेस होता है, कितने दिनों में मिलता है, सब कुछ आपको आने वाले किसी न किसी वीडियोस में जरूर बताएंगे। अगर आपको चैनल अच्छा लग रहा हो, वीडियो अच्छा लग रहा हो, तो जरूर इस चैनल को Subscribe कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें। बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।